जब भगवान भोले शंकर दुल्हा के रूप में जब मैना के घर आए तो उनकी सासू माँ मैना उनको देखकर बहुत दुखी हो गई। जब भगवान भोलेनाथ जनवासा पर चले गए तो मैना अपनी पुत्री पार्वती को लेकर बहुत विलाप करने लगी, कहने लगी कि हमारी पुत्री इतनी खूबसूरत है और ये बौराहा बर उसके नसीब में कैसे हो गया। मैं यह शादी कदापि नहीं होने दूंगी। इसके लिए हमको जो करना पड़े, समाज में अपजस लेना पड़े, अगर लोग बहुत जिद करेंगे तो मैं आत्महत्या कर लूंगी, अपनी बेटी को भी मार दूंगी और मैं भी मर जाऊंगी। माता पार्वती उन्हें समझाने लगी कि भाग्य का लेख जो है वो कोई मेट नहीं सकता है। माता, तुम व्यर्थ का कलंक ले रही हो। उसके बावजूद भी मैना को संतोष नहीं हुआ। उनके रोने की आवाज सुन के जितनी महिलाएं थी वहां आस पड़ोस की सब रोने लगी। इसी बीच में नारद जी और हिमाचल यानी कि पार्वती के पिता उसी समय पहुंच गए। तो जब नारद जी पहुंचे तो नारद जी पार्वती के पूर्व जन्म की कथा सुनाने लगे। तेहि अवसर नारद सहित अरु ऋषि सप्त समेत, समाचार सुनि तुहि नगिरी गवने तुरत निकेत। इस समाचार को सुनते ही हिमाचल उसी समय नारद जी और सप्तऋषियों को साथ लेकर अपने घर गए। अतब नारद ही सब ही समुझाबा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपूरब कथा प्रसंग सुनावा, जय सिया राम जय जय हनुमान। मैना सत्य सुनहु मम बानी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। जगदम्बा तो सुता भवानी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। तब ऋषि नारद ने पार्वती के माता को पूर्व जन्म के सब वृतांत को समझाया और कहा कि हे मैना, तुम मेरी बात को सच मानो, तुम्हारी लड़की कोई साधारण लड़की नहीं है। ये साक्षात जगजननी भवानी है। अजा अनादि शक्ति अविनाशिनी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। सदा शंभु अरधंग निवासिनी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अजग संभव पाव पालन लय करनी, निज इच्छा लीला बपुधरनी। ये अजन्मा, अनादि और अविनाशिनी है। सदा शिव जी के अर्धांग में रहती है, ये जगत के उत्पत्ति पालन और संहार करने वाली है और अपनी इच्छा से ही लीला शरीर धारण करती है। ये कोई साधारण शक्ति नहीं है, ये आदि शक्ति जगदम्बा है। अजनमी प्रथम दक्ष गृह जाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अन्नामु सती सुंदर तनु पाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। अतः सती शंकर ही विवाही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। कथा प्रसिद्ध सकल जग माही, जय सिया राम, जय जय हनुमान। पहले ये दक्ष के घर जाकर जन्मी थी, तब इनका नाम क्या था? उस समय इनका नाम सती था। बहुत सुंदर शरीर पाया था इन्होंने। वहां भी सती शंकर जी से ही ब्याही गई थी। यह कथा सारे जगत में प्रसिद्ध है।
एक बार अवत शिव संगा, जय सिया राम जय जय हनुमान। देखो रघुकुल कमल पतंगा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अभय मोहु शिव कहान किन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। अभ्रम बस बेसु सिए कर लिन्हा, जय सिया राम जय जय हनुमान। एक बार इन्होंने शिव जी के साथ आते हुए राग राह में रघुकुल मणि कमल के सूरज श्री रामचंद्र जी को देखा। तब इन्हें मोह हो गया और इन्होंने शिव जी का कहना न मानकर भ्रमवश सीता जी का वेश धारण कर लिया। सिय बेसु सती जो किन्ह तेहि अपराधी शंकर परिहरी, हर बिरह जाई बहोरी पितु के यज्ञ जोगानल जरी। अब जनमी तुम्हारे भवन निज पति लागी दारुण तप किया, अस जानी संशय तजहु गिरिजा सर्वदा शंकर प्रिया। सती जी ने जो सीता जी का वेश धारण किया, उसी अपराध के कारण भगवान भोले शंकर ने सती को त्याग दिया। फिर शिव जी के वियोग में वे अपने पिता के यज्ञ में जाकर वही जोगाग्नि में भस्म हो गई। इस कथा को तो जानते होइएगा कि सती की इच्छा हुई कि हमें पिता के घर यज्ञ में जाना चाहिए। बार बार भोलेनाथ को कह रही थी। ऐसे भोलेनाथ कहे कि पिता के घर बिना बुलाए हुए भी जाना चाहिए, लेकिन आप नहीं जाइए, क्योंकि आपके पिताजी जो दक्ष प्रजापति हैं वे हमें पसंद नहीं करते हैं, हमें देखना नहीं चाहते हैं, इसलिए आपका जाना वहां उचित नहीं है। फिर भी सती नहीं मानी, वहां से चल दी। जब अपने पिता के गृह गई तो पिता ने उन्हें टोका तक नहीं। माता और बहन जो थी वो कुछ देर के लिए मिली। खैर उससे उनको उतना दुख नहीं हुआ, लेकिन जब यज्ञ मंडप में गई वहाँ देखती है कि भगवान भोलेनाथ का यज्ञ में भाग नहीं रखा हुआ है। तब सबसे कठिन जाति अपमाना। देखे कि देवों के देव महादेव का इस यज्ञ में भाग नहीं रखा हुआ है, इस यज्ञ को हम होने नहीं देंगे। और उसी क्रोध के कारण वो योगाग्नि में जलकर भस्म हो गई। उसके बाद वहाँ से भगवान भोले शंकर अपने गण को भेजकर दक्ष के यज्ञ को विध्वंस किया। तो यही कहानी कह रहे थे नारद जी कि आप जिसको पुत्री मान रही हैं, मैना रानी वो साधारण कोई नहीं है, वो जगत जननी जगदम्बा है। और इन्होंने आपके घर में जन्म लेकर अपने पति के लिए कठिन तप किया है। ऐसा जानकर संदेह छोड़ दीजिए, पार्वती तो सदा ही शिव जी की प्रिय है, अर्धांगिनी है, प्रिया है। सुनी नारद के बचन तवा, सब कर मिटा विषाद, अच्छा न महु व्याप्यउ सकल पुरा, घर घर यह संवाद। तब नारद के वचन सुनकर सबका विषाद मिट गया और क्षण भर में यह समाचार सारे नगर में घर घर फैल गया। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। संकट कटे मिटे सब पीरा, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जो सुमिरे हनुमत बल बीरा। जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय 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 हनुमान गुसाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान, करहु कृपा गुरुदेव की नाई। जय सिया राम, जय जय हनुमान, दीन दयालु बिरदु संभारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी।
जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम जय जय हनुमान। एक घड़ी या दो घड़ी यादों में पुनियाद, अतुलसी संगत साधु की हरे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय। हर हर महादेव, जय शिव शंभो।